प्रेम से बोलिए जय श्री राम। हमारे YouTube channel Hindu Teerth Sthal में आपका स्वागत है। आज हम कहीं के सफर पर निकले और मार्ग में एक राम भक्त का दर्शन लाभ प्राप्त हुआ। ये ऐसे राम भक्त हैं जो कि इन्हें आप देख सकते हैं, बैग पर लिखा हुआ है अयोध्या पद यात्रा उल्टे चलकर। आश्चर्यजनक बात है, लोग सीधे पैदल यात्रा करते हैं, इनकी भक्ति ऐसी है कि ये उल्टे चलकर प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या तक पहुंच रहे हैं। हम इनसे जानना चाहते हैं कि इनकी प्रेरणा कैसे जागृत हुई। जय श्री राम भाई साहब।
जय श्री राम, सभी को जय श्री राम। मेरा नाम मेहुल लखानी है और मैं मूलतः डोंगरगढ़, जो कि छत्तीसगढ़ का एक शहर है, राजनांदगांव जिला पड़ता है और छत्तीसगढ़ राज्य पड़ता है, वहाँ का निवासी हूँ। मध्य प्रदेश मेरा कह सकते हैं कि कार्य क्षेत्र रहा है, वहाँ पे मैं टीचर रहा हूँ सरस्वती शिशु मंदिर में। और इसके पूर्व में साइकिल से भारत भूटान नेपाल की यात्रा मैंने 27 महीने में छियालीस हज़ार किलोमीटर की कर चुका हूँ। और चूँकि पूरा देश वर्तमान में राममय हो चुका है, राम की भक्ति से पूरा देश, पूरा विश्व सरोवर हो चुका है, जो जो राम में आस्था रखते हैं, जो जो जिनको राम में विश्वास है, तो चूँकि देश की संस्कृति, देश की सभ्यता पर मेरी अटूट आस्था है और चूँकि वर्तमान में हम सभी जानते हैं कि हमारा देश सभी स्थान स्थान पर राम की अनन्य भक्ति में डूबा हुआ है, तो इस कारण से मेरे में भी विचार आया और भगवान ने मुझे वो मार्ग दिखाया, वो शक्ति दी कि मैं कुछ अनूठे रूप में भगवान के धाम तक पहुंचूं और पूरे देशवासियों को एक रास्ता दिखा सकूं, सच्चे रास्ता। और इस कारण से मैं डोंगरगढ़ से अयोध्या की उल्टे चलते हुए यात्रा पर निकला हूं। लगभग मेरी 12 से 15 दिनों की यात्रा पूरी हो चुकी है, जिसमें मैंने साढ़े तीन सौ किलोमीटर की यात्रा की है। अभी लगभग साढ़े चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर की यात्रा मुझे और करनी है और मैं लगातार उल्टा चलता हूँ, कभी दिन है, रात है, गांव है, शहर है, सभी प्रकार की परिस्थिति का सामना करते करते। और ये राम रथ मेरा साथ में रहता है, क्योंकि कई जगह पे भोजन इत्यादि की व्यवस्था नहीं हो पाती, विश्राम की व्यवस्था नहीं हो पाती, तो इसमें हमारे भोजन की, जैसे कच्चा सामान है, टेंट है, ओढ़ने बिछाने का है, उसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण बात है, ये राम रथ हमने हमारी माता जी के लिए खरीदा है और इसको बनवाया है ताकि हमारी माता जी हमारे साथ यात्रा कर सके। क्योंकि स्वाभाविक सी बात है, उम्र के बाद इंसान चलने फिरने में कमज़ोर हो जाता है, तो अभी हमारी माता जी का जो शरीर वो चल रहा है, हाथ पैर चल रहा है, तो हमने सोचा कि हम जब यात्रा में जा रहे हैं तो उसके साथ साथ माता जी को भी यात्राएं कराएं। तो संभवतः अगर अयोध्या के बाद गाड़ी और सब कुछ सही रहा तो हम माता जी को चार धाम बारह ज्योतिर्लिंग की यात्रा भी इसी राम रथ में लेके जाएंगे। वर्तमान में तो हम उल्टा चलते हुए अयोध्या जा रहे हैं, जो कि यहाँ से लगभग 400 से 500 किलोमीटर है और लगातार चल रहे हैं और उल्टा चलते हैं तो खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हम देखकर कई बार हमारा हम जब मैं चल रहा था उल्टा, इतने दिन हो मैं मेरे को हो गए, तो मेरे को जब देखता हूँ तो मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है कि जब लोग देख के गाड़ी चलाते हुए एक्सीडेंट हो जाता है तो हम तो बिना देखे चल रहे हैं। लेकिन प्रभु श्री रामचंद्र जी ने मुझे वो शक्ति दी है, भक्ति दी है कि भाई आप अनूठे रूप में हमारे पास आइए, कुछ ऐसी विनती राष्ट्र के लिए, राष्ट्र के कल्याण के लिए लेकर आइए। तो इस प्रकार से मुझे भगवान के प्रति अनन्य आस्था है। और दूसरा कारण ये भी है कि स्वाभाविक तौर पर आज के समय में सब कुछ हम सीधा सीधा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे जो विचार है, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके विचार टेढ़े होते हैं, कार्य उल्टे होते हैं, विचार उल्टे होते हैं, जबकि सब कुछ इंसान सीधा सीधा करता है, सीधा देख रहा है, सीधा चल रहा है, सीधा खा रहा है, लेकिन फिर काम उल्टे क्यों हो रहे हैं, है ना, विचार उल्टे क्यों रहे? तो बस यही है, लोगों में सच्ची आस्था जगे, सच्चा काम करे। इस कारण से मैं उल्टा चल रहा हूँ, क्योंकि उल्टा चलना किसी भी मायने में पैरों से गलत नहीं होता है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। हाँ, विचारों से और कार्यों से उल्टा चलना किसी के लिए हानिकारक हो सकता है। इस कारण से मैं पैरों से चल रहा हूँ, लोगों को ये प्रेरणा देता हूँ कि आप विचारों को और कार्यों को सीधा रखें। हाँ, कदमों को उल्टा रख सकते हैं, क्योंकि उल्टा चलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। जहाँ हम एक हज़ार कदम सीधा चलते हैं, अगर हम सौ कदम उल्टा चले तो उतना ही फ़ायदा है। उसके साथ साथ हमारा जो बॉडी संतुलन में बना रहता है, मानसिक संतुलन बना रहता है, क्योंकि आपको पूरा का पूरा ध्यान अपनी शरीर पर रखना पड़ता है। क्योंकि हम आजकल देखते हैं कि कोई इंसान जिम जाता है, योगा जाता है, हर जगह मोबाइल का उपयोग करता है, तो ऐसे समय में आप मोबाइल का उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो पूरा आपका जो मानसिक संतुलन है, बॉडी संतुलन है पूरा, और बहुत जितने भी आपके मानसिक तनाव होते हैं वो दूर हो जाते हैं। बस अनुरोध इतना है, मैं सभी देशवासियों से चाहूँगा कि सभी चले, क्योंकि हमारे पूर्वज, हमारा शास्त्र भी ये कहता है कि हमको दिन भर में कुछ कदम उल्टा भी चलना चाहिए। बस अनुरोध इतना है कि किसी सुरक्षित स्थान पर, जैसे गार्डन है, पार्क है, मैदान में, ऐसे स्थान पर चले ताकि गाड़ी इत्यादि से ना टकराए। जहाँ थोड़ा बहुत आप जैसे छोटी मोटी चीज़ से टकराएंगे जिससे किसी प्रकार का नुकसान नहीं होगा, लेकिन गाड़ियों से ना टकरा जाए, इस कारण से सुरक्षित स्थान पर चले। चूँकि मेरी प्रतिज्ञा है, मैंने ये व्रत लिया हुआ है, मतलब एक कह सकते हैं राष्ट्र के लिए, लोगों के कल्याण के लिए मैं इस प्रकार से चल रहा हूँ, इस कारण से मैं रोड से चल रहा हूँ। और ये मेरी थोड़ी सी अभी इतने दिनों की कह सकते हैं कि प्रैक्टिस भी हो चुकी है। उसके साथ साथ भगवान ने मुझे वो शक्ति दी है, कह सकते हैं, क्योंकि मुझ में इतनी क्षमता नहीं थी कि मैं भगवान का इस रूप में दर्शन कर सकूँ, इस रूप में जा सकूँ। तो आप सुरक्षित स्थान पर करें। बाकी मैं शिक्षक रहा हूं तो देश की संस्कृति से, देश की प्रकृति से, देश के लोगों से बहुत ज़्यादा खासा जुड़ाव है मेरे को। इस कारण से मैं लगातार यात्राएं करता रहता हूं। इसके पहले भी मैंने भारत, भूटान, नेपाल की यात्रा साइकिल से की है। दुर्गम से दुर्गम स्थानों पर मैं गया हूँ, जैसे नॉर्थ इंडिया के जो सेवन एट स्टेट है, जो सेवन सिस्टर कहते हैं, और सिक्किम है, वो पूरा मिला के मैं साइकिल से करके आया हूँ। और विषम से विषम परिस्थिति का सामना करता हूँ, किया है और शायद आगे भी करता रहूँगा। लेकिन बहुत सारे राम भक्त जगह जगह पे मिलते हैं वो स्वागत सत्कार करते हैं, हालचाल पूछते हैं, व्यवस्थाएँ करते हैं। तो एक प्रकार से अब ये एक प्रकार से लोगों का जो व्यवहार है वो सुधर रहा है, है ना। व्यवस्थाएँ जब जब अच्छी व्यवस्थाएँ चलती है तो विचार लोगों के अच्छे होते हैं, जब व्यवस्थाएँ गड़बड़ाती है तो लोगों के विचार भी गड़बड़ाते हैं। तो आप समझ सकते हैं अभी व्यवस्थाएँ कितनी सुंदर तरीके से चल रही है। तो इस कारण से व्यक्ति का स्वभाव है वो भी लगातार सुधरते जा रहा है और लोग राष्ट्र के लिए, धर्म के लिए कुछ अनूठा करने के लिए लगातार तत्पर तत्पर हो रहे हैं। उनमें से मैं भी एक छोटा सा श्री राम भक्त का, श्री प्रभु श्री रामचंद्र जी का भक्त हूँ, जो एक अनूठे रूप में उल्टा चलते हुए डोंगरगढ़ से अयोध्या की यात्रा पर उल्टे पग यात्रा कर रहा हूँ।
मार्ग में आने वाली बाधाओं को आप चीरते हुए आगे की ओर बढ़ रहे हैं। यदि कोई बाधाएँ आती हैं, उनको स्वयं ही सुलझाना पड़ता है या फिर कहीं से सहयोग भी प्राप्त होता है?
नहीं नहीं, मैं तो निकला था तो मैं प्रभु श्री रामचंद्र जी पर मेरी आस्था है, मेरे को, मुझे उन पर पूरा विश्वास है कि हाँ, जो कष्ट होंगे वो मेरे होंगे, जो परिस्थितियाँ होंगी मेरी होंगी, लेकिन प्रभु मेरे साथ हमेशा है। तो कष्टों को सहना, परिस्थितियों को स-, आ, से बाहर निकलना, वो सब मुझ पर है। हाँ, वो किसी न किसी परिस्थिति में लोग आते हैं, सहयोग करते हैं, कभी-कभी नहीं भी आते हैं, तो वो अपने स्तर पर अपने को करना पड़ता है। बस इस बात की हमेशा संतुष्टि रहती है और इस बात की हमेशा शक्ति रहती है कि प्रभु, क्योंकि प्र-, प्रभु का मार्ग हमने चुना है तो प्रभु श्री रामचंद्र जी हमारे साथ हमेशा है। तो जिसके साथ प्रभु श्री रामचंद्र जी, इसके साथ भगवान, उसको किसी प्रकार की चिंता हो ही नहीं सकती है। इस कारण से ऐसा कभी मेरे साथ हादसा हुआ नहीं है कि मैं कभी किसी गाड़ी से टकरा गया होगा या कोई मेरी गाड़ी टकरा गया। हालांकि जितने दिन से मैं चल रहा हूँ उतने दिन मैंने अपनी आंखों से एक्सीडेंट होते देखे हैं, लेकिन मैं, मेरे साथ कभी कुछ गलत नहीं हुआ है, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है, प्रभु ने रास्ता दिखाया और प्रभु का रास्ता है और उस पर मैं चल रहा हूँ और प्रभु मेरे साथ है।
चलिए, आपसे अच्छा लगा बात करके, आपसे मिलकर अच्छा लगा। ऐसे अनोखे भक्त बहुत ही विरले होते हैं जो इतना बड़ा संकल्प लेकर के उल्टे पग चलते हुए प्रभु श्री राम की नगरी तक पहुंच रहे हैं।
हमारा यूट्यूब चैनल भी है जिसमें हम पहले दिन से हमारी जो यात्रा है कि आप सोचते होंगे कि भाई इतने दिन कहाँ रहा होगा, क्या खाया होगा, कैसे आगे बढ़ता होगा, कहाँ कहाँ रुका होगा, कौन सा रूट होगा, तो पूरे पहले दिन से अभी तक की हमारी यात्रा की जानकारी, हमारे अनुभव आपको हमारे यूट्यूब चैनल में देखने को मिलेंगे। साइकिल वाला यूट्यूब चैनल था वो मेहुल भारत यात्री के नाम से था, और ये जो हमारा यूट्यूब चैनल है वो फर्स्ट इंडियन ऑफिशियल के नाम से है। फर्स्ट इंडियन ऑफिशियल इसलिए क्योंकि मैं भारत में इस प्रकार से करने वाला पहला व्यक्ति हूँ। इसके पहले इक्यानवे साल पहले अमेरिका के एक व्यक्ति ने अमेरिका समेत आसपास के देशों की उल्टे चलते हुए यात्राएं की थी। तो इक्यानवे साल हो चुके हैं, उस चुनौती को किसी ने भी स्वीकार नहीं किया। तो मैं अब एक भारतीय 140 करोड़ देशवासियों की तरफ से मैंने वो चुनौती को स्वीकार किया है, और इस कारण से ही चूंकि ये चैनल पूरे विश्व स्तर पर पहुंचे, इस कारण से उन्हें फर्स्ट इंडियन ऑफिशियल नाम रखा है। तो आप सभी जुड़ेंगे, हमारे वीडियो को देखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, हम उम्मीद करते हैं। धन्यवाद। जय श्री राम।
जैसा कि भाई साहब ने बताया कि इनकी यात्रा का संपूर्ण वर्णन देखने के लिए इनके YouTube चैनल पर जाइए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और समय समय पर इनका अपडेट प्राप्त करते रहिए। आज की इस वीडियो में तो आप अभी वर्तमान घड़ी को देख पा रहे हैं, लेकिन ये आज से 14-15 दिन पहले से निकल चुके हैं और अभी भी लगभग साढ़े चार सौ किलोमीटर की यात्रा बची हुई है। उस यात्रा तक जाने में इन्हें लगभग 15 से 20 दिन और लगेगा। इस बीच में इनके साथ क्या-क्या गुजर रहा है, कैसी-कैसी परिस्थितियां आ रही हैं, इन सब की जानकारी लेने के लिए भाई साहब का चैनल अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा और उन्हें सपोर्ट कीजिएगा। प्रेम से बोलिए जय श्री राम।